तो कंस्ट्रेंट मोशन की सीरीज में इस वीडियो में हम लोग एक नया क्योशन लेने जा रहे हैं तो चलिए हम क्योशन को समझ लेते हैं क्योशन में हमें यह डाइग्राम दिया हुआ है ब्लॉक A है, ब्लॉक B है और यह इस तरीके से पुली और स्ट्रिंग के help से connected है हमसे पूछा गया है ब्लॉक A is moving away from the wall at a speed B and acceleration A तो हमें option से पता लगेगा हमें इसमें क्या बताना है तो दीखिए option A कह रहा है velocity of B with respect to A क्या होगी यह हमको बताना है तो acceleration of B with respect to A क्या होगा acceleration of B with respect to A यहने कि acceleration और velocity के बारे में हमको बताना है कि B का A के respect में velocity और acceleration क्या होगा यह question है ठीक है तो एक बार आप खुद से try कर लीजिए question को वीडियो को pause करके फिर उसके बाद में आप मेरे solution को देखिए तो चलिए हम solve करते है देखिए हमारे पास में यह diagram दिया हुआ है A जो है वो left direction में जा रहा है इसकी instantaneous velocity है V और इसका acceleration है A तो हमें बताना है कि B का acceleration क्या होगा पहले तो हमको ground के frame में निकालना पड़ेगा फिर हमको निकालना होगा कि B का acceleration A के respect में क्या होगा और यही काम हमें करना होगा velocity के लिए तो देखो माल लेते हैं कि इस string के अंदर tension T है तो यहाँ पर हर जगर T हो जाए block B के उपर भी T ही लग रही होगी tension in the upward direction ठीक है और माल लेते हैं कि लगसे block B की velocity है upward direction में वो V1 है और इसका acceleration A1 है यह दोनों हमने B के बारे में माल लिया ठीक है ground के respect में माने हैं अभी हमने A के respect में नहीं माने हैं पहले हम ground के respect में निकालेंगे फिर A के respect में उसको convert कर देंगे ठीक है तो A के उपर जो tension force लग रहा होगा वो होगा 2T और 2T जो कि इन दोनों strings में आ रहा होगा ठीक है अब हम क्या करते हैं यहाँ पर constraint relation लगा देते हैं सारी strings को system मानते हुए तो police के उपर तो neck tension का force 0 हो जाएगा और हमारे पास में जो block A है और block B है केवल हमको इनके उपर constraint relation लगाना होगा तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं जो हम constraint relation use करेंगे वो रहेगा summation of t.a is equal to 0 acceleration के analysis के लिए और क्योंकि velocity और acceleration दोनों ही हमको v और a दिये हुए है तो जो relation हमारे पास में acceleration के लिए आएगा वैसा ही दिखने वाला relation हमारे पास velocity के लिए भी आएगा तो हमके वाल acceleration के लिए निकालते हैं similar relation हमारे पास में velocity के लिए भी generate हो जाएगा तो हमें double काम करने के जरूरत नहीं है ठीक है तो हम acceleration के लिए solve करते हैं तो block a के लिए जो हम equation लिखेंगे वो बनेगी 4t multiplied by a multiplied by cos of 180 क्योंकि tension और acceleration block a के लिए opposite direction में है यह equation बनेगी और इन दोनों के addition को open कर देते हैं 0 तो यहां से हमारे पास में देखो a1 का क्या relation आ रहा है a1 की value हमारे पास में आ रही है 4a और similar calculation हम summation of t.v is equal to 0 से velocity के लिए करेंगे तो हमारे पास में velocity का relation आ जाएगा v1 is equal to 4b यह हमारे पास में velocity का relation आ जाएगा तो यहां से हमारे पास में a1 और b1 आ गए याने कि block b की velocity और acceleration हमारे पास में आ गए अब हम क्या करेंगे कि block b का velocity और acceleration हम a के respect में निकालेंगे अब देखो यह है tricky part इस question का b जो है उसकी velocity और acceleration हमारे पास में आ गए है 4A और 4V in the upward direction तो हमके वहल acceleration के लिए काम करते हैं similar result हमारे पास velocity के लिए आएगा क्योंकि data में consistency है ठीक है तो यह तो है B का acceleration ground के respect में है अब हमें A के respect में अगर solve करना है तो A को रोग दो और A का acceleration उल्टा करके B में add कर दो तो यहाँ पर हम इस तरह से add कर देंगे तो इन दोनों का जो resultant आएगा वो होगा acceleration of B with respect to A और इन दोनों का आप resultant देख सकते हो वो कैसा निकालेंगे हम यह होगा A resultant और A resultant की value कितनी हो जाएगी A resultant हो जाएगा 4A whole square plus A square और इस पूरी चीज का under root तो यह बन जाएगा root 17 A तो यही है answer इस question का यह है acceleration of B with respect to A और इसे तरीके से velocity of B with respect to A यह हो जाएगी root 17 V by similarity तो यह answer साएगे अब हम options को चेक करते हैं तो देखे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि केवल option D match कर रहा है और कोई भी option match नहीं कर रहा है तो option D ही इस question का answer है तो यह हमने एक constraint motion का question solve किया जिसमें relative motion का concept भी थोड़ा बहुत लग दिया ठीक है students तो मैं hope कर रहा हूँ आपको एक clear हो गया होगा हम लोग मिलेंगे और नए challenging problems और concepts के साथ में आने वाले वीडियोस में Thank you